तो दोस्तों हमारे इंडियन लोग जो है ना।
मान लो कि आप अपने टीम का सबसे इंपॉर्टेंट मैच खेलने जा रहे हो और आपका सबसे अच्छा प्लेयर उस मैच के लिए मिसिंग है। कुछ ऐसी ही फीलिंग आ रही है आज इंडिया का मैच है qatar के साथ, Must Win Game है। बेसिकली दो सिनेरियोज हैं जहां पे हम क्वालिफाई कर सकते हैं। हमने ये सिचुएशन अपने लिए बहुत डिफिकल्ट कर ली है। थोड़ा शॉर्ट में बात करते हैं इंडिया वर्सेस qatar के बारे में और देखते हैं कि हम कौन से सिचुएशंस में क्वालिफाई कर सकते हैं और इस मैच के बारे में क्या ओपिनियन है। सबसे पहले तो ये बता दूं कि FanCode have been very kind to sponsor this video. This video is sponsored by FanCode. तो आज का मैच जो है, बहुत लोग ये सवाल पूछते हैं कि आप कहाँ पे देख सकते हो। तो, तो आपको अगर high quality interruption free first class experience चाहिए तो आप फैन कोड पे जाके ये मैच देख सकते हो। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपको ईयरली या मंथली फीस भरने की जरूरत नहीं है। आप पच्चीस रुपए में आज के मैच का पास लेके ये मैच आराम से अपने फोन, लैपटॉप या, या स्मार्ट टीवी पे भी देख सकते हो। मैच की बात करते हैं तो देखिए, सबसे पहले जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो दो हैं। हम पांच पॉइंट पे हैं। कुवैत के साथ जो हमने ड्रॉ किया था वो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग था। That was a proper kick to the teeth अगर आप इस तरह के सिचुएशन की बात करो तो, क्योंकि अब क्या हो गया है कि किसी तरह से हमको एक पॉजिटिव रिजल्ट लाना पड़ेगा। जो सबसे फेवरेबल चीज होगी हमारे लिए वो ये होगी कि हम qatar को हरा दें। यस, ये बोलने में बहुत सिंपली मैंने बस बोल दिया। I know ये चीज कितनी डिफिकल्ट होने वाली है। वो चैंपियंस ऑफ एशिया है, उनको हराना इजी नहीं होगा। और अगर हम अपना मैच जीत जाते हैं और कुवैत अफगानिस्तान को हरा देते हैं तो हम क्वालिफाई कर जाएंगे थर्ड राउंड के लिए। लेकिन अगर यहीं पे हमने जो ड्रॉ खेला, जो कि हमारी एक तरह से आदत बनती जा रही है, खैर कुछ लोग बोलेंगे कि हारने की भी आदत बनती जा रही है, वो गलत नहीं है, लेकिन अगर हमारा ड्रॉ होता है तो कुवैत और अफगानिस्तान को भी ड्रॉ खेलना होगा। तो द मोस्ट आइडियल सिनेरियो जो हम चाहते हैं कि जो वो हो जाए वो ये है कि हम qatar को हरा दें। ऑफ कोर्स ये बिल्कुल भी आसान काम नहीं है, हमको अवे जाके खेलना है qatar के घर पे। qatar एशियन चैंपियंस हैं, वो, वो अपने प्लेयर्स को रेस्ट करना अफोर्ड कर सकते हैं जो कि हम नहीं कर सकते हैं। There are a lot of variables that go into this match and let's take on them one by one. Quintin Marquez जो qatar के कोच हैं, अगर आप उनके टीम सिलेक्शन की बात करो तो उन्होंने बहुत ज्यादा यंग स्क्वाड चूज की है क्वालिफायर्स में जाने के लिए और हमको ये अपॉर्चुनिटी के तौर पे देखना पड़ेगा। We must take this chance. अब मैं हालांकि ये बात रिपीट कर रहा हूं और मैं फिर से बोल रहा हूं कि हमने अपने लिए ही यहाँ पे ये सिचुएशन डिफिकल्ट कर ली है, बट यहाँ पे ये Must Win Game हो चुका है हमारे लिए। इगोर स्टिमाच की थोड़ी बात की जाए तो उन्होंने इस मैच के पहले ये हिंट किया है, ये बोला है कि अगर हम क्वालिफाई नहीं करते हैं तो he might think about leaving. बहुत ज्यादा हम नहीं एनालिसिस करने बैठेंगे, लेकिन उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है। फैंस का जो कॉन्फिडेंस है कोच के ऊपर वो ऑल टाइम लो पे है। जहां तक मेरी बात पर्सनली की जाए, मुझे भी लगता है कि I think it is time to move on. हमको ये चीज बदलनी पड़ेगी, कोच एक आउटलुक पूरा बदलना पड़ेगा। बट क्या आज हम उम्मीद कर सकते हैं qatar के अगेंस्ट वो कुछ अलग करें?
और हमको क्वालिफाई करा। गुरप्रीत सिंह संधू को कैप्टन बनाया गया है इस मैच के लिए और एक्सपीरियंस तो देखिए उनके पास बहुत है, बहुत सारे प्लेयर्स हैं हमारे जिनको ये मैच में बहुत अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। कुवैत के साथ जो हमने ड्रॉ खेला उसमें हमारे दोनों सेंटर बैक्स उसमें हमारे दोनों सेंटर बैक्स राहुल भेके और अनवर अली की परफॉर्मेंस अच्छी थी, वो उनको कंटिन्यू करना पड़ेगा। चांगटे ने उस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, हालांकि उस मैच में एक हद तक मुझे ऐसा लगा कि Chhangte was huffing and puffing, huffing and puffing का मतलब वो बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उसका एंड रिजल्ट नहीं निकल रहा था। वो चीज हमको करेक्ट करनी पड़ेगी because Qatar इस मैच के लिए काफी रिलैक्स्ड होगी और जब कोई टीम बहुत रिलैक्स होकर फुटबॉल खेलती है और क्वालिटी उनमें इतनी ज्यादा हो तो वो थोड़ा डेंजरस हो जाता है सामने वाली टीम के लिए। और अब एड्रेस करते हैं the elephant in the room की गोल्स कहां से आएंगे, क्योंकि सुनील छेत्री तो रिटायर हो चुके हैं। पिछले पांच साल के अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखें, 49% जो गोल्स इंडिया ने स्कोर किए हैं वो सुनील छेत्री ने स्कोर किए हैं। तो आप उनको कैसे रिप्लेस करोगे? और अटैकिंग वाइज हम बहुत ब्लंट दिखे हैं, खास करके पिछले कुछ मैचेस में हम गोल ही स्कोर नहीं कर पाते हैं और नवंबर से हमने एक ओपन प्ले गोल स्कोर नहीं किया है। चांगटे यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं मेरे हिसाब से, because अगर आप सुनील छेत्री को हटा के देखें तो चांगटे जो है वो हमारे सबसे हमारे सबसे थ्रेटनिंग प्लेयर हैं। तो वह क्या वो अब क्या वो finally he will come out of the shackles and perform, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होने वाली है। Qatar को अफगानिस्तान ने रोका था पिछले मैच में, ड्रॉ पर रिस्ट्रिक्ट किया था। Qatar बहुत सारे प्लेयर्स को रेस्ट करने वाली है, उन जैसे मैंने पहले बोला उनमें क्वालिटी काफी ज्यादा है, टीम काफी एम्बिशियस है उनकी और उनके लिए इंजरी वरीज नहीं है, तो वो काफी रिलैक्स्ड होंगे इस गेम में आने के लिए। और जैसे मैंने पहले बोला, if a team जिसकी क्वालिटी इतनी ज्यादा हो और वो रिलैक्स्ड हो तो it is not a good situation for the opposition to be in. आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार फिर से बता दूं कि ये मैच आप फैन कोड पे देख सकते हो, एकदम हाई क्वालिटी में आपको ये मैच अवेलेबल होगा। पच्चीस रुपए के मैच पास के साथ आपको ईयरली या मंथली फीस देने की जरूरत नहीं है। High quality uninterrupted viewing experience आपको वहां पे मिलेगा। इलीगल साइट्स पे आपको भरोसा करने की जरूरत नहीं है। और एंड में बात करते हैं सबसे जरूरी बात जो है जो कोच के बारे में। देखिए Igor Stimac, I think he has run his course as a manager. मुझे लगता है कि अब एक नेचुरल एंड किसी भी मैनेजर का आता है, वो आ चुका है। Qatar के अगेंस्ट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट गेम है, we have to win this game, क्योंकि ड्रॉ अगर हम करते हैं तो वहां पे हमको we have to rely on different results, वो बहुत आइडियल सिनेरियो नहीं है। और अगर मैं सच बताऊं एकदम कंप्लीटली ऑनेस्ट होके, तो मुझे इस मैच से बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि Qatar are a quality side और हम गोल स्कोर कर नहीं पाते, हमारी टीम बहुत ही बुरी पोजीशन में है। इगोर स्टिमाच की जहां तक बात की जाए, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला कि फैंस का कॉन्फिडेंस उनके ऊपर ऑल टाइम लो है। अगर आप बहुत अगर आप किसी भी इंडियन फैन से इस टाइम पे बात करोगे तो वो बहुत ओपनली आपको बताएंगे। अभी कोच के ऊपर भरोसा जरा उठ गया है। हमने हमारे लेजेंड को एक मैच के पहले गुड बाय बोला है, उसका कितना इफेक्ट होगा, टीम कितना मोटिवेटेड रह पाएगी। देखिए मोटिवेशन की कमी तो नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। आप वर्ल्ड कप में क्वालिफिकेशन के लिए फाइट कर रहे हो, that should be enough motivation. आपके सामने जो टीम्स हैं अफगानिस्तान वगैरह, जिन्होंने कंपेरेटिवली बेटर परफॉर्मेंस दी है उनके सारे इश्यूज के बावजूद, उनसे तो आप बेटर पोजीशन में हो जहां तक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए। अब इसको मैं एक सिस्टम uh, के ऊपर मैं एक वीडियो नहीं बना रहा हूँ, that is a separate conversation, but यहाँ पे I think the team should be motivated enough और होपफुली हम वो काम करें, hopefully we can deliver. Qatar is a very strong team, it is आज बहुत मुश्किल होगी अगर, लेकिन अगर हम आज ये करते हैं तो it will be a day to remember. तो ये था यार हमारा वीडियो, ये थे हमारे कुछ thoughts over the India versus Qatar match. बहुत ही इंपॉर्टेंट गेम है। वंस अगेन फैन कोड पे आप ये मैच देख सकते हो, उसका लिंक जो है मैं कमेंट्स में डाल दूंगा। तो आप बताइए आपको क्या लग रहा है इस मैच के बारे में, आप कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो या नहीं, आज किस तरह का अप्रोच हम लेके आएंगे फील्ड के ऊपर। बाकी कंटेंट यहाँ पे हमेशा बनता रहेगा। देखो यूरोस कोपा का तो कवरेज चल ही रहा है, वो चलता रहेगा। तो इसी तरह से अपना सपोर्ट बनाए रखिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Until then take care, enjoy and we will see you soon.